प्रिय विद्यार्थियों, class 12 mathematics के लिए इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के Case Study Questions डिस्कस करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप ये समरी जो आपके NCERT बुक में दी हुई है, डोमेन और रेंज, ये आपको याद होगा, इसको एक बार वापस रिवाइज कर लें। देखिए साइन इनवर्स और कोस इनवर्स का डोमेन क्या होता है, सेम होता है, और रेंज माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, जीरो से पाई, क्लोज ब्रैकेट है। सिमिलरली कोसेक और सेक की, और टेन और कोट का भी देखिए डोमेन सेम है, इन दोनों का भी डोमेन आपके पास क्या होगा, देखो सेम है और रेंज डिफरेंट है। इसको थोड़ा आप बाय हार्ट करें। अब क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। देखिए क्वेश्चंस हैं, Two men on either side of a temple of 30 meter high observe its top at the angles of elevation alpha and beta respectively. देखो अल्फा दे रखा है, ये बीटा आपको दे रखा है। As shown in the figure above, the distance between the two men is 40 root three. तो देखिए यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये आपको कितनी दे रखी है, 30 मीटर। ध्यान से देखिए, as shown in the figure above, distance between the two men is 40 root three meters. ये यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये कितनी दे रखी है आपको, 40 root three meters. And the distance between the first person A and the temple is 30 root three. A से टेम्पल की जो डिस्टेंस है ये आपको दे रखी है 30 रूट थ्री। तो ऑब्वियस है ये डिस्टेंस आपके पास कितनी हो जाएगी, देखो टेन रूट थ्री, क्योंकि टोटल कितनी 40 root three. Based on the above information answer the follow. इनके आंसर आपको देने हैं। तो इनके आंसर ये क्वेश्चंस आपके पास हैं। तो अगेन देखिए इसको वापस अगर आप सिंप्लीफाइड वे में इस ट्रायंगल में अगर आप बनाते हैं तो यहाँ से यहाँ तक है, इसको एक अलग से आप ट्रायंगल बना लें। ये देखिए अलग से आप एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लें, सेम इसी तरह से पैटर्न से हम ड्रॉ कर लें। ये एंगल आपके पास अल्फा है, ये एंगल आपके पास बीटा है, और ये स्ट्रेट लाइन है, ये आपके पास डी है, बी, ए, और ये आपके पास बन जाएगा सी। ये थर्टी रूट थ्री है और ये आपके पास है टेन रूट थ्री और ये आपके पास है थर्टी। अब का क्वेश्चन देखिए, C A B angle C A B, C A B आपको निकालना, देखो सी ए बी अल्फा, ये जो आपके पास है एंगल अल्फा, ये आपको निकालना है। तो अल्फा के लिए आप देखिए tan alpha, sine alpha, cos alpha किसी भी फॉर्म में निकाल सकते हैं, लेकिन ये थर्टी रूट थ्री और ये आपके पास कितना है थर्टी। तो इसके लिए आपके पास क्या चाहिए, ए बी आपको पहले निकालना पड़ेगा। तो देखिए A B square equals to क्या होगा, पाइथागोरस थ्योरम से thirty root three square plus thirty square और thirty root three nine hundred into three और प्लस कितना होगा नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड आप कॉमन ले लें, इंटू फोर आ जाएगा, A B square equals to, तो ए बी आपको मिल जाएगा thirty into two six sixty metre, ये आपके पास सिक्सटी मीटर। अब आपको सी ए बी निकालना है साइन की टर्म्स में और कोस की टर्म्स में। देखिए एक एंगल आपको सी ए बी निकालना है, तो अगर आप एंगल निकालें तो sine of alpha equals to opposite, देखिए ये आपके पास थर्टी है अपोजिट अपॉन हाइपोटेंस कितना हो गया सिक्सटी, तो वन अपॉन टू, तो अल्फा इज इक्वल्स टू मिल जाएगा sine inverse of one by two. ये देखिए आपके पास आंसर अल्फा इक्वल्स टू मिल गया आपके पास sine inverse of one by two, ये आपके पास है। तो ये आपका ऑप्शन बन जाएगा, इसमें फर्स्ट में ऑप्शन बन गया आपका बी, ये option right. Now come to second, again ये कोस की फॉर्म में आपको निकालना, देखिए कोस है तो कोस अल्फा निकालें तो cos of alpha equals to adjacent, adjacent है thirty upon root three upon hypotenuse आपका कितना हो गया सिक्सटी, तो ये आपको मिलेगा थर्टी अपॉन तो वन अपॉन थर्टी से कैंसिल करेंगे वन बाई टू थ्री बाई टू, तो अल्फा इक्वल्स टू हो जाएगा cos inverse of root three by two. देखिए cos inverse of root three by two, ये आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा C. Now come to third part, third part देखते हैं इसका। अभी देखिए इसका पैटर्न चेंज हो गया है। अब इसका पैटर्न में क्या हो गया, आपके पास one plus one plus two वाला सिस्टम है, तो इसमें टू वाला जो है उसमें आपके पास ऑप्शंस नहीं आएंगे। तो थर्ड जो क्वेश्चंस हैं ये आपके 2 मार्क्स में पूछा जाएगा, तो इसमें ऑप्शंस नहीं आएंगे और इसमें और आएगा। तो थर्ड और फोर में आपके पास क्या होगा, ऑप्शंस होगा और और का ऑप्शंस होगा, अल्टरनेट होगा, दोनों में से आपको चूज करना है। सेकंड देखिए angle B C E equals to beta. अब आपको निकालना है, देखिए ये बीटा आपको निकालना है। इसी ट्रायंगल को वापस कंसिडर करते हैं बीटा, और आपको किसकी फॉर्म में निकालना है, टेन की फॉर्म में। तो देखिए इस क्वेश्चन को, इस फिगर को अगेन देखिए वहां पर ये, तो टेन बीटा, टेन बीटा आपको निकालना है। देखिए tan of beta equals to होगा, देखो अपोजिट थर्टी अपॉन एडजेसेंट कितना होगा, देखो थर्टी रूट थ्री, तो थर्टी से थर्टी कैंसिल है, ये आ जाएगा आपके पास क्या आ जाएगा one thirty upon ten root three, sorry thirty upon ten root three, तो देखिए थर्टी तो थ्री अपॉन रूट थ्री आपको मिलेगा, तो ये मिल जाएगा रूट थ्री। तो बीटा इक्वल्स टू आपको मिल जाएगा देखो tan inverse of root three.
Beta equals to क्या मिलेगा? Tan inverse of root three. देखिए आपके इसमें beta equals to tan inverse of root three, ठीक है। तो फोर्थ में beta equals to tan inverse of root three, तो beta equals to tan inverse of root three, और रूट थ्री कब होता है? सिक्सटी डिग्री पे, तो sixty degree tan inverse of sixty, sixty को अपन लिखेंगे पाई बाई थ्री, इसमें ऑप्शन आ जाएगा आपका डी, पाई बाई थ्री। और domain and range of cos inverse x, जैसा मैंने भी आपसे डिस्कस किया है, तो डोमेन हमेशा क्या होगा? माइनस वन से वन है। देखो ओपन इंटरवल नहीं हो सकता, तो ए और डी तो आपका ऑप्शन ऑटोमेटिक कैंसिल है। बी और सी में से एक आपको चूज करना है, तो माइनस वन से वन है और zero to pi close interval में, तो इसमें ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सी। ये आपका पास ऑप्शन है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को आप लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें, और मेरे चैनल पर अगर नए हों, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you very much for watching this video. जय हिंद।